नमस्कार दोस्तों, Digi Seva यूट्यूब चैनल पे आपका एक बार फिर से हार्दिक हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे eSanjivani OPD के बारे में। ये एक टेलीमेडिसिन का एक ऐसा माध्यम है जिसकी सहायता से आप घर बैठे ऑडियो वीडियो कम्युनिकेशन के माध्यम से डॉक्टर से चिकित्सकीय सलाह व परामर्श ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर लें ताकि हमारे आगे आने वाले वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिल सके। इस पोर्टल को आप eSanjeevani OPD dot I N type करके या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से ओपन कर सकते हैं। डॉक्टर से कंसल्टेशन के लिए आपको इन स्टेप को फॉलो करने होंगे। eSanjivani OPD के बारे में ज़्यादा विस्तृत जानकारी के लिए हम इस पोर्टल के अबाउट पे क्लिक करेंगे। जैसे कि ये भारत सरकार के हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर द्वारा संचालित video based national tele consultation है, जिसमें पेशेंट घर बैठकर सुरक्षित रूप से वीडियो कंसल्टेशन करके अपना स्वास्थ्य लाभ ले सकता है। आइए देखते हैं इस eSanjivani OPD के क्या साइलेंट फीचर हैं। ये सबसे पहले हमें इसमें पेशेंट रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसमें टोकन जनरेशन होगा और क्यू मैनेजमेंट होगा। इसके बाद डॉक्टर के अवेलेबल होने पर ऑडियो वीडियो कंसल्टेशन होगा, जिसे आप घर पर बैठकर आसानी से सुरक्षित रूप से कर सकते हैं। और उसके बाद ई प्रिस्क्रिप्शन जनरेट होगा, जिसे हम डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही हमें इसका एसएमएस या ईमेल नोटिफिकेशन भी मिलेगा। और ये जो सर्विस है, ये सर्विस आपके स्टेट के डॉक्टर द्वारा फ्री में आयुष्मान भारत स्कीम के तहत दी जाएगी। इसका सेंटर C-DAC Mohali में बनाया गया है। साथ ही गूगल के प्ले स्टोर में इसका एप्लीकेशन है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन, जिसे डाउनलोड करके आप इसका यूज कर सकते हैं। सबसे पहले हमें अगर कंसल्टेशन करना है तो हमें पेशेंट रजिस्ट्रेशन में जाके पेशेंट का मोबाइल नंबर डालना होगा। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, जनरल ओपीडी और स्पेशलिटी ओपीडी। अगर आप स्पेशल सेक्शन यानी कि नेफ्रोलॉजी, कार्डियोलॉजी में जाना चाहते हैं तो आपको इस पे सेलेक्ट करना होगा। लेकिन आपको ये भी देखना होगा कि आपके स्टेट में ये ओपीडी संचालित है या नहीं। जैसे कि एमपी में सिर्फ जनरल ओपीडी संचालित है, हम जनरल ओपीडी में सेलेक्ट करके जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे मोबाइल पे वो ओटीपी आ जाएगा जिसे हमें इंटर करना होगा।
हमने यहाँ पर ओटीपी इंटर करके सबमिट किया है तो हमें कुछ इस तरह से एक पेशेंट रजिस्ट्रेशन का फॉर्म मिलेगा जिसे हमें फिल करना है। यहाँ पर हमें अपना फर्स्ट नेम, एज और मिडिल नेम है अगर तो, उसके बाद लास्ट नेम। इसके बाद आप अपने डिस्ट्रिक्ट को ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से जेंडर, अपनी सिटी को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर ईमेल है तो आप उसे भी इंटर कर सकते हैं। देन आप अपनी ब्लॉक को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, अपना एड्रेस फिल कर लेंगे और पिन कोड इंटर करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है, जहाँ आपकी प्रोफाइल जनरेट हो जाएगी। यहाँ डाउन स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ अगर आप हेल्थ रिलेटेड आपका कोई पुराना प्रिस्क्रिप्शन है, कोई रिपोर्ट है तो आप यहाँ अपलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आप generate patient ID and token पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे एक पेशेंट आईडी मिल जाएगी और एक टोकन नंबर मिलेगा। इस पेशेंट आईडी को आप यहाँ पेशेंट लॉगिन पे इंटर कर सकते हैं। अदरवाइज आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर कर सकते हैं और टोकन नंबर आप इंटर करेंगे, उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे कि हमें एम पी फोर्टी फाइव ये टोकन नंबर मिला है। इसके बाद हमने लॉगिन पे क्लिक किया। इसके बाद हम eSanjivani OPD के इस डैशबोर्ड पे आ जाते हैं, जहां दो नंबर पे लिखा है हमारा वेटिंग रूम, हमारा क्यू है दो नंबर पे चल रही है। इसके बाद एक नंबर आएगा और एक कंसल्टेशन रूम है जिस पे अगर डॉक्टर अवेलेबल हो जाता है तो वहाँ पर हमें कॉल करना होता है और साथ ही डॉक्टर्स की हम प्रोफाइल देख सकते हैं, उनका नेम देख सकते हैं। जैसे ही हमारा डॉक्टर से कनेक्ट हो जाता है तो कुछ इस तरह से हमें डॉक्टर का नेम और आप राइट साइड देख सकते हैं कि कंसल्टेशन किस तरह से करना है। ठीक नीचे एक चैट बॉक्स होता है, वहाँ से हम डॉक्टर्स के लिए मैसेज टाइप कर सकते हैं और अपनी क्वेरीज जनरेट कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं। इस तरह से ऑडियो वीडियो जो कम्युनिकेशन के द्वारा डॉक्टर से आप सलाह ले सकते हैं। सलाह लेने के बाद आपका प्रिस्क्रिप्शन जनरेट हो जाता है। जनरेट करने के बाद अगर कॉल डिस्कनेक्ट होती है किसी तरह तो आप वापस से पेशेंट लॉगिन पे जा सकते हैं और अगर आपको प्रिस्क्रिप्शन लेना है तो आप पेशेंट प्रोफाइल पे जाएंगे। जिस मोबाइल नंबर से आपने पेशेंट रजिस्ट्रेशन किया था उस मोबाइल नंबर पे को इंटर करके आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। ओटीपी के रिसीव होने के बाद आपको यहाँ पर ओटीपी को इंटर करना है और ओके पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप इस प्रोफाइल पे आ जाएंगे। अगर आपका प्रिस्क्रिप्शन जनरेट है तो यहाँ आपको दिख जाएगा, आप उसको ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट करके ओके कर सकते हैं। अगर आप अपने किसी अदर्स फैमिली मेम्बर को ऐड करना चाहते हैं सेम नंबर से तो आप उनकी डिटेल भी यहाँ फिल करके ऐड कर सकते हैं। और ठीक उसके नीचे ये फैमिली मेंबर लिस्ट वाला ऑप्शन है, यहाँ आपने जितने भी मेंबर आपके ऐड हैं उनकी लिस्ट आप देख सकते हैं। इस तरह से आप आसानी से कोविड के इस काल में अपने घर बैठे सुरक्षित रूप से बिना हॉस्पिटल के, बिना क्लिनिक के चक्कर लगाए, जहां आप और भी संक्रमित या और भी बीमार हो सकते हैं, अपने वेब कैम और माइक की सहायता से। अगर आपके पास वेब कैम भी नहीं है तो आप इसके एंड्रॉयड ऐप का उपयोग करके आसानी से डॉक्टर से ऑडियो वीडियो कंसल्टेशन कर सकते हैं और अपनी जो छोटी मोटी बीमारी हैं उन्हें उसका निदान पा सकते हैं और उचित स्वास्थ्य लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो और ये भारत सरकार द्वारा संचालित ई ओ पी डी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।